इंदोर नार्कोटिक्स विभाग ने बड़ी कालवाही करते हुए अंतरजवातिय गिरों का परदापाश किया है विभाग ने गिरों के चार सदस्यों को गिरफतार कर 80 किलो गांजा चप्ट किया है वहीं अभी इनसे पूस्ता चारी है इंदोर नार्कोटिक्स विभाग ने आला अर्दिकारियों के निरदेश पर इंदोर के आसपास के इलाकों में ड्रग माफियाओं पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है इसी कड़ी में विभाग को सूचना मिली थी कि एक अंतरजातिय गिरोह बड़ी मात्रा में गांजा लेकर इंदोर में सप्लाई करने वाला है इस पर विभाग ने जगा जगा चेकिंग पॉइंट लगाए सबजी से भरी गारी की बारी की सिजाश करने पर चौकाने वाला खुलासा हुआ आरोपी लौकी के बीच में गांजा रखकर सप्लाई करने आये थे विभाग ने चार आरोपी मस्तान, आसिफ, प्रकाश और निल भील को गिरफतार कर उनके कबजे से 80 किलो गांजा जिसकी कीमत करीब 20 लाग पर बताई जा रही है चप्त किया है पूस्ताश में आरोपी उनने बताया कि कई सालों से ये गांजे की सप्लाई अन्य राज्यों में करते आ रहे हैं और सबजियों के बीच गांजा रखकर लाते थे और सुप पूरे प्रोडेश को निर्देशित किया गया था कि ट्रग माफिया ज है उनके ख defenders की आरे सक्ति की जाए है जिसमें एक अंतर राज्जी ग्रो को पकड़ने में हमें सफलता मिली है जो सब्जी की सब्जियों में छपा करके गांजे की तसकरी करते थे और इनके कई राज्जियों से संबंध है और अभी इनके पास 80 कलो गांजा मिला है जो कि विल्कुल प्रॉपरली पैक्ड करके इ उच्च क्वालिटी का जो गांजा इसकी डिमांड मार्केट में तेजी से बढ़ रही है उसी का फायदा उठाते हुए इनके दोरह यह तसकरी की जा रही है और इसमें अभी हम लोगोंने चार आरोपियों को इसमें गरबतार किया है जिसमें एक जो आरोपी है वह मस्तान प्रिकाश भूरिया और लील सिंग जिसमें आसिप और मस्तान खान जो है वह पसरावत के रहने वाले और बाकि दोनों आरोपी जो है वह जिला जहुआ के रहने वाले और इनके कई राज्यों से इनका संबंद हैं हम इंसे लगातर पूच्टाच कर रहे हैं और कोशिश कर है कि इसमें और भी जो लोग इंवल्ड है इस पूरे गैंग के साथ जो मिलकर के गांजी या इस तरह के नशीली पदारतों की तसकरी करते हैं उनको हम पकड़ सकें